तो गाइस यहाँ पर आप हमारी टीम द्वारा लॉन्च की गई पीडीएफ को भी ले सकते हो। ये जितनी भी पीडीएफ हैं ये सभी उत्कृष्ट श्रेणी की है। इनमें सिर्फ उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया गया है जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। इस नज़रिए से ये आपकी आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही लाभदायक होने वाली हैं। यहाँ पर आपको दो पीडीएफ दी जाएंगी। इनमें जो पहली होगी उसमें आपको दस मॉक टेस्ट दिए जाएंगे, ये सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और जो दूसरी होगी इसमें आपको एक हज़ार प्लस वन लाइनर प्रश्न मिलेंगे। तो आगे जो हम डिस्कस करेंगे तो वो करेंगे आचार्य हज़ारी_प्रसाद_द्विवेदी का काल विभाजन और नामकरण। आपने देखा होगा कि जो बहुत से स्थानों पर आचार्य हज़ारी_प्रसाद_द्विवेदी के द्वारा ही आचार्य रामचंद्र शुक्ल के कथनों का विरोध किया गया है या उनके विरुद्ध में कुछ टिप्पणियां की गई हैं। तो ये अकेले ऐसे विद्वान या आलोचक हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इनके जो काल विभाजन के बारे में डिस्कस करना। तो इन्होंने जो अपने इतिहास ग्रंथ को या जो इनके इतिहास ग्रंथ थे उनमें इन्होंने अपने हिंदी साहित्य को चार भागों में विभाजित किया था। तो वो कौन-कौन से उन्हें देख लेते हैं। पहला था आदिकाल, उसके पश्चात भक्ति काल, उसके पश्चात था रीति काल और सबसे अंत में था आधुनिक काल। तो जो सबसे पहले आदिकाल को आदिकाल नाम काल नाम दिया गया था तो वो दिया गया था आपके हज़ारी_प्रसाद_द्विवेदी के ही द्वारा। अन्यथा इससे पहले जो आदिकाल को वीरगाथा काल नाम दिया था आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। यहाँ पर आप सीधे सीधे तौर पर देख सकते हो किस प्रकार से जो आचार्य हज़ारी_प्रसाद_द्विवेदी थे इन्होंने आचार्य रामचंद्र शुक्ल का खंडन किया था इस नामकरण के प्रति। तो ये आपसे प्रश्न बन सकता है कि जो आदिकाल को आदिकाल नाम सबसे पहले किसने दिया था, तो वो दिया था हज़ारी_प्रसाद। आदिकाल का जो इन्होंने सीमांकन रखा है तो वो था संवत एक हज़ार से लेकर तेरह सौ पचास विक्रमी तक।
द्विवेदी के द्वारा।
इसके पश्चात जो भक्ति काल का रखा था तो वो था संवत तेरह सौ पचास से लेकर सतारह सौ विक्रमी तक। और जो रीति काल का रखा था तो वो था संवत सतारह सौ से लेकर उन्नीस सौ विक्रमी तक। और आधुनिक काल का रखा था संवत उन्नीस सौ से लेकर अब तक। तो यहाँ पर जो भक्ति काल और रीति काल है इन्होंने ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल से ही लिया था। बाकी जो आदिकाल है और आधुनिक काल है ये इनके अपने प्रयास हैं। तो याद रखिएगा यहाँ से प्रश्न बनता है। आगे जो है डॉक्टर गणपतिचन्द्र_गुप्त का काल विभाजन और नामकरण। तो सबसे पहले तो आपको इसका ये नाम रखना है याद कि जो गणपतिचन्द्र_गुप्त है इनके इतिहास ग्रंथ का क्या नाम है, तो ये था आपका हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। तो यहाँ पर मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो हज़ारी_प्रसाद_द्विवेदी है इनके भी इतिहास ग्रंथों के नाम मैं आपको बता देता हूँ। तो इन्होंने जो इतिहास ग्रंथ के तौर पर पुस्तकें लिखी हैं तो वो थी तीन। इसकी आपको संख्या याद रखनी है कितनी थी, तीन थी। कौन कौन से थे वो? पहला था हिंदी साहित्य की भूमिका, इसका जो प्रकाशन वर्ष था उन्नीस सौ चालीस। इसके पश्चात है हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, इसका प्रकाशन वर्ष था उन्नीस सौ बानवे।
उन्नीस सौ बावन। और जो सबसे अंत में था हिंदी साहित्य का आदिकाल, तो इसका जो प्रकाशन वर्ष था उन्नीस सौ बावन ही था। तो आगे जो हम डिस्कस कर रहे हैं तो वो कर रहे हैं गणपति चंद्रगुप्त का इतिहास ग्रंथ या इनके काल विभाजन के बारे में। तो जो इन्होंने अपने इतिहास को विभाजित किया है तो इन्होंने भी इसे चार भागों में ही विभाजित किया है। ये मान सकते हैं इन्होंने भी जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की ही परिपाटी को अपनाया है। तो वो कौन कौन से इनके काल विभाजन है उसे देख लेते हैं। जो पहला है आदिकाल, उसके पश्चात है पूर्व मध्यकाल, उसके पश्चात है उत्तर मध्यकाल और सबसे अंत में है आधुनिक काल। तो जो इन्होंने आदिकाल का सीमांकन किया है ये किया है सन ग्यारह सौ चौरासी से लेकर तेरह सौ पचास ईस्वी तक। जो पूर्व मध्यकाल है अर्थात भक्ति काल है, इसका समय है संवत सन उन्नीस सौ पचास से लेकर सोलह सौ ईस्वी तक। और जो उत्तर मध्यकाल है या रीति काल है, इसका समय है संवत सन सोलह सौ से लेकर अठारह सौ सत्तावन तक। और जो सबसे अंत में है आधुनिक काल, इसका जो इन्होंने सीमा माना है तो ये होगा सन अठारह सौ सत्तावन से लेकर अब तक। तो आप इस प्रकार से याद रख सकते हो। अगर आपने बाकी के पार्ट्स नहीं देखे तो आप उन्हें भी देख सकते हो, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ठीक है, आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।